Dear SYGians, Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में हम yuva sangam phase 3, युवा संगम चरण 3, जो कि एक स्कीम है, एक योजना है ministry of youth affairs and sports, युवा एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार, जिसमें हमारे देश के युवाओं, लड़के लड़कियों को देश के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों के अंदर जो टूर होता है, जो जर्नी होती है, यात्रा होती है, वो निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाती है और ये भारत सरकार द्वारा प्रायोजित होती है। इसके अंदर उन कैंडिडेट्स जिन्होंने अप्लाई कर दिया है का सिलेक्शन कैसे होता है, सिलेक्शन का, का, का क्या क्राइटेरिया है और उनको क्या तैयारी करनी है, उस पर बेस्ड ये कंटेंट या ये वीडियो रहने वाला है। इस वीडियो में हम डिटेल में इसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं और इस वीडियो की थीम भी यही रहने वाली है। आप सभी का Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। डियर एसवाईजीएंस, आइए थीम या कंटेंट को डिटेल में डिस्कस करते हैं। कंटेंट को डिस्कस करने के साथ हम ये भी जान लेते हैं कि इससे पहले Skilled Youth Gurukul के इस यूट्यूब चैनल के ऊपर इसका पार्ट 1, जिसमें युवा संगम को एक्सप्लेन किया गया है, इसकी व्याख्या की गई है, ये क्या है, और पार्ट 2 में आपको अपने मोबाइल से निःशुल्क कैसे रजिस्ट्रेशन करना है उसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। अब जो प्रोसेस है, यानी जो कैंडिडेट्स अप्लाई कर चुके हैं उनके लिए क्या रहने वाला है, तो बेसिकली अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको पार्ट 1 जरूर देखना है, क्योंकि पार्ट 1 के अंदर और पार्ट 2 के अंदर इसकी कुछ बेसिक जो मार्गदर्शिका है वो शेयर की गई है और उन उसका आपके सिलेक्शन में इस यात्रा को करने के लिए बहुत बड़ा रोल रहने वाला है, महत्वपूर्ण रहने वाला है, तो वो वीडियो ज़रूर देखें। आइए कंटेंट डिस्कस करते हैं और इसमें सिलेक्शन कैसे होते हैं, कैसे चयन होता है और आपको क्या तैयारी करनी है वो भी देखते हैं। पार्ट 1 और पार्ट 2 जरूर देखिएगा, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। पार्ट 1 के अंदर एक ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन या युवा संगम की एक मूवी है, एक डॉक्यूमेंट्री है, वो बहुत ज़रूरी है देखना आप लोगों के लिए, क्योंकि उसका बहुत बड़ा आपके सिलेक्शन में रोल रहने वाला है। तो पार्ट 1 जरूर देखिएगा। ये वीडियो जो है वो बेसिकली हमारे सब्सक्राइबर्स, जिन्हें मैं एसवाईजीएंस कहता हूँ, उनके फीडबैक पे बेस्ड है। कुछ एसवाईजीएंस या सब्सक्राइबर्स मुझसे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट में है, उनसे फीडबैक मिला है और उस फीडबैक के बेसिस के ऊपर ये वीडियो बनाया गया है। तो इसमें बेसिकली जब कैंडिडेट्स अप्लाई कर चुके हैं उनको एक मेल आएगा या एक फ़ोन कॉल भी आ सकता है। तो मेल के अंदर उनको एक गूगल लिंक दिया हुआ होगा। सबसे पहली चीज़ तो आपको वो गूगल लिंक के ऊपर फॉर्म जो है वो ज़रूर भरना है, उसके अंदर आपकी स्वीकृति मांगी जाएगी। वो फॉर्म भरने के बाद में आपको दोबारा से या तो एक कॉल आएगा या फिर आपको एक तारीख दी जाएगी कि उस तारीख को आपको एक इंटरव्यू में या साक्षात्कार में अपीयर होना है। और ध्यान रखिएगा, ये इंटरव्यू या साक्षात्कार जो है उसका जो मोड है, उसका जो माध्यम है वो ऑनलाइन या टेलीफोनिक रहने वाला है। या तो आपको एक फ़ोन कॉल किया जाएगा या फिर आपको जूम के ऊपर आपका इंटरव्यू लिया जाएगा या ऐसी ही कोई दूसरी एप्लीकेशन के ऊपर आपका इंटरव्यू हो सकता है। अब उस इंटरव्यू के अंदर आपसे क्या पूछा जाएगा उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या आपसे पूछा जा सकता है। तो आइए कुछ क्लिपिंग्स या कुछ इमेजेस जो मुझे फीडबैक मिला है कैंडिडेट्स का, हमारे एस वाई जी एन्स का, जिन्होंने इंस्टाग्राम पे मुझसे कांटेक्ट किया है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उन्होंने उनसे इंटरव्यू में जो पूछा गया था उसके बारे में ये कुछ मुझे बताया है। ये कुछ मैसेजेस आप अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये बेसिकली जो एस वाई जी एन्स या सब्सक्राइबर्स हैं उनकी मेरी इंस्टाग्राम पे चैट हुई थी, वहाँ लिख मैंने उनसे पूछा था कि आपसे इंटरव्यू में क्या पूछा गया, तो उन्होंने कहा या उनका ये रिप्लाई अभी आप देख सकते हैं। एक एस वाई जी एन या सब्सक्राइबर का मैसेज अभी आप देख सकते हैं। उन्होंने कहा हाँ इंटरव्यू हो चुका है। इंटरव्यू के अंदर बेसिकली उनसे उनका इंट्रोडक्शन लिया गया, परिचय परिचय पूछा गया। परिचय के बाद में वो जो एस वाई जी एन या सब्सक्राइबर है वो बेसिकली ओडिशा से बिलोंग करती है, तो उनसे ओडिशा की संस्कृति या ओडिशा के कल्चर के बारे में पूछा गया। इस क्वेश्चन के बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन उनसे रहा था वो ओडिशा के टूरिस्ट प्लेसेस, वहाँ के पर्यटक स्थल जो है उसके बारे में पूछा गया। तीसरी चीज़, ओडिशा का जो कोणार्क डांस फेस्टिवल है वो वर्ल्ड फेमस है, उसके बारे में भी उनसे क्वेश्चन पूछा गया। जो नेक्स्ट क्वेश्चन उनसे पूछा गया वो था प्रोस ऑफ युवा संगम, युवा संगम के फायदे क्या हैं, लाभ क्या है, प्रोस क्या है। तो बेसिकली युवा संगम के लाभ जो है उसको जानने के लिए आपको पार्ट वन देखना होगा। पार्ट वन के अंदर एक ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन है, एक मूवी है जिसके अंदर युवा संगम को डिटेल में समझाया गया है। तो ये एक कैंडिडेट का इंटरव्यू हुआ था और उस इंटरव्यू के बाद में हम एक नेक्स्ट कैंडिडेट जो है, जो हमारे दूसरे एस वाई जी एन है या सब्सक्राइबर है, उनके भी मैसेजेस जो कि इंस्टाग्राम पे उनका मेरे से कांटेक्ट हुआ था वो देख लेते हैं। उनसे मैंने इंस्टाग्राम पे पूछा क्या आपका इंटरव्यू फ़ोन पे हुआ और इंटरव्यू में आपसे क्या पूछा गया। आप उनका रिप्लाई देखते हैं। उनका रिप्लाई अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये मंडे आई थिंक चार से पाँच दिन पहले की बात है, आज थर्सडे है, मैं ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ, तो ये मंडे की बात है। उन्होंने कहा जूम पे उनका इंटरव्यू हुआ, वीडियो इंटरव्यू हुआ, उसके अंदर ये कैंडिडेट भी ओडिशा के हैं और इनसे भी ओडिशा का कल्चर पूछा गया, ओडिशा की संस्कृति पूछी गई, सेल्फ इंट्रोडक्शन खुद के बारे में बताए वो पूछा गया, साथ में कुछ उनसे उनकी इंटरपर्सनल स्किल्स के बारे में भी पूछा गया। अब ये इंटरपर्सनल स्किल्स क्या होती है इसके लिए आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं या फिर गूगल पे जाके स्टडी कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं। आपको भी ये प्रिपेयर कर लेनी है कि ये इंटर इंटरपर्सनल स्किल्स क्या होती है, क्योंकि आपके लिए बेनिफिशियल होगा अगर आप पहले से ये जो क्राइटेरिया है इसको रेडी रखें। वैसे तो इंटरव्यू बहुत ब्रॉड होता है, इसका कोई फिक्स वो नहीं होता पैटर्न, लेकिन ये एक मॉडल हो सकता है जिसके को आप फॉलो कर सकते हैं और ये प्रिपरेशन भी आप कर सकते हैं। एक एक क्राइटेरिया है, उस क्राइटेरिया के बेसिस के ऊपर आप जिस राज्य, स्टेट या फिर केंद्र शासित प्रदेश, यूनियन टेरिटरी से आते हैं उसके बारे में पूछे, पूछ सकते हैं, आपका इंट्रोडक्शन ले सकते हैं, आपकी एकेडमिक्स के बारे में पूछ सकते हैं। जहाँ तक मुझे आइडिया है और मैंने रिसर्च की है तो एक एमपी का जो ग्रुप है, मध्य प्रदेश का ग्रुप है, उनके सिलेक्शंस युवा फेज, yuva sangam phase third के हो चुके हैं। वो वेस्ट बंगाल के लिए बहुत जल्दी जाने वाले हैं, या तो जा चुके हैं या आज या कल में उनकी जर्नी स्टार्ट हो जाएगी। और इस वीडियो की जो थीम है वो हम डिस्कस कर चुके हैं। जो थीम थी वो बेसिकली पार्ट वन के अंदर मूवी है, ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन है, पार्ट टू में अप्लाई कैसे करें वो है। पार्ट वन पार्ट टू आप जरूर देखें। पार्ट थ्री जो अभी आप देख रहे हैं इसके अंदर बेसिकली सिलेक्शन क्या क्या क्राइटेरिया है, आपको जो मेल आया है उस मेल में गूगल फॉर्म है, उस गूगल फॉर्म को आपको सबमिट करना है। फिर आपको मेल आएगा या फ़ोन कॉल आएगा, उसके बाद आपका जूम जूम पे या किसी और एप्लीकेशन पे इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा और आपको सिलेक्शन की इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो अब आपको तैयारी क्या करनी है, तो बेसिकली ये एक मॉडल वीडियो है। इसके अंदर हम जान चुके हैं कि आपको प्रिपरेशन करने के लिए आपके राज्य की संस्कृति या केंद्र शासित प्रदेश की संस्कृति जहां से आप बिलोंग करते हैं, प्लस वहां के फेमस टूरिस्ट स्पॉट्स, प्लस आपकी सेल्फ इंट्रोडक्शन, आपकी एकेडमिक्स, प्लस इंटरपर्सनल स्किल्स या कुछ ऐसी ही तैयारी कर लेनी है। और ये तैयारी करने के बाद में आपको एडवांटेज हो जाएगी कि आप ऑलरेडी ये चीज़ें पढ़ चुके हैं, तो जब भी आपका इंटरव्यू होता है आप उसके लिए प्रिपेयर रहेंगे। आपको ज़्यादा सोचने की या ज़्यादा आप फंबल नहीं करेंगे, जैसे मैं अभी वीडियो बनाते हुए फंबल कर रहा हूँ, आप ऐसा सोच सोच के नहीं बोलेंगे, आपको पता रहेगा आपको क्या जवाब देना है। तो जितने भी हमारे एस वाई जी एन सब्सक्राइबर्स ये अप्लाई कर चुके हैं वो पार्ट वन जरूर देखें, क्योंकि उसमें ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन है और पार्ट टू के अंदर उसका बेसिक क्रक्स है। तो ये पार्ट थ्री अभी आप वीडियो देख रहे हैं और इस वीडियो की थीम को जहाँ तक मुझे लगता है मैं डिटेल में डिस्कस कर चुका हूँ। और जहाँ तक मुझे आइडिया है ये फ्री ऑफ कॉस्ट जर्नी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा स्पॉन्सर है। आपको किट मिलेगा, आपको I R C T C में ट्रेन का रिजर्वेशन मिलेगा, फूड होंगे, आपको उस स्टेट में जहां आप जा रहे हो वहां के आई I T हुआ या टेक्निकल इंस्टीट्यूट हुए, वहाँ के टूरिस्ट स्पॉट हुए वो देखने को मिलेंगे, कुछ कल्चर एक्टिविटीज़ होंगी, कल्चर एक्सचेंज होगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और इस वीडियो की जो थीम है पाँच पी, उनको जानने का मौका मिलेगा, ई बी एस बी एक भारत श्रेष्ठ भारत को जानने का मौका मिलेगा। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप ज़रूर तैयारी कीजिए और अपने अपने जो इस वीडियो में एक मॉडल जो पैटर्न है उसके बारे में डिस्कशन किया गया उसको फॉलो कीजिए। इस वीडियो में इतना ही, और अगर आप यहाँ तक आ चुके हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और आपका सपोर्ट बना के रखिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। हमारे जितने भी एस वाई जी एन्स ने अप्लाई किया है उन सभी को शुभकामनाएं। मिलते हैं Skilled Youth Gurukul के किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। शुभकामनाएं।